नमस्कार, मैं हूँ संदीप चौधरी। ABP News की खास पेशकश भारत का बजट लेकर आज मैं आपके सामने हाजिर हूँ। और बजट लेकर कल दरअसल देश की वित्त मंत्री आपके सामने पेश होंगी। संसद में सातवीं बार वो बजट पेश करने जा रही हैं। मैं nirmalasitharaman की बात कर रहा हूँ, लेकिन बजट कैसा होगा और आपके और मेरे बजट, बजट होता क्या है? वही खाता, कितना खर्च है, कितनी आमदनी है, और इसमें एक समन्वय बिठाना वित्त मंत्री की भी जिम्मेदारी होती है और घर में आप पर भी ये जवाबदेही और ये जिम्मेदारी रहती है। भाई जितना खर्च है वो आमदनी के हिसाब से होना चाहिए ना। आप ज्यादा पैर पसारोगे तो दिक्कत में आ जाओगे, कर्ज में फंस जाओगे, इधर उधर दौड़ते फिरोगे, मांगते फिरोगे किसी से। तो जो छोटे स्तर पर आपको घर में करना पड़ता है, बड़े स्तर पर वित्त मंत्री nirmalasitharaman कर रही हैं और उसके लिए एक अंदाजा तो होना चाहिए कि दशा और दिशा क्या है हमारी अर्थव्यवस्था की, और उसकी बानगी पेश करता है आर्थिक सर्वेक्षण, जो आज संसद में पेश कर दिया nirmalasitharaman ने। अब अमूमन जो आर्थिक सर्वेक्षण होते हैं, पहली नजर में वो एक गुलाबी तस्वीर पेश करते दिखाई देते हैं कि अर्थव्यवस्था की बम बम है, बल्ले बल्ले है, ऐसा ही nirmalasitharaman कह रही हैं। या आर्थिक सर्वेक्षण में कहा जा रहा है कि वित्त वर्ष 2024 जो बीत गया है, इसमें 8.2% की विकास दर रही और अगले साल शुरू तो हो चुका है भाई, अप्रैल 1 से 31 मार्च तक हम वित्तीय वर्ष मानते हैं, तो उसके 3 महीने तो जा चुके, अप्रैल, मई, जून, बल्कि जुलाई भी लगभग पूरा खत्म होता दिखाई दे रहा है। तो लक्ष्य क्या रखा गया है विकास दर का? 6.5 से 7%। आरबीआई ने यह लक्ष्य रखा था 7.2%। पर कुछ और बातें महँगाई को लेकर वित्त मंत्री और आर्थिक सर्वेक्षण ये दावा करते दिख रहे हैं कि काबू में आ गई है, 5.4% है महँगाई दर, वो पिछले साल 6.7% तक भी चली गई थी, अब काबू में आ गई है। कुछ जगह कुछ दिक्कतें हैं। रोजगार को लेकर ताल तो पहले ही ठोकी जा चुकी है आर्थिक सर्वेक्षण के आने से पहले ही कि रोजगार क्लेम्स, आरबीआई क्लेम्स की रिपोर्ट वो कह रही है 7 करोड़ 80 लाख रोजगार 2021 के बाद सृजित किए गए हैं और कुछ उसी ओर इशारा किया जा रहा है आर्थिक सर्वेक्षण में भी। तो आर्थिक सर्वेक्षण की परत दर परत हम समीक्षा तो करेंगे, लेकिन एक राजनीतिक दस्तावेज भी होता है बजट और आर्थिक दस्तावेज भी होता है, तो राजनीतिक बयानबाजी भी होती है और राजनीतिक नफे नुकसान का आकलन हमेशा बजट के साथ जुड़ा होता है। हालांकि कहा यह जाता है good politics is bad economics and good economics is bad politics. अच्छा बजट दोगे तो राजनीतिक फायदा कम ही मिलता है, पर उसको उसकी कदमताल कर पाएगी क्या सरकार? उसकी एक बानगी दी प्रधानमंत्री मोदी ने अर्थव्यवस्था को लेकर क्या ताल ठोकी है और विपक्ष की भी जिम्मेदारी और जवाबदेही कैसे तय करते दिखे, पहले उस पर एक नजर।
ये बजट अमृत काल का एक महत्वपूर्ण बजट है। हमें पांच साल का जो अवसर मिला है, आज का बजट हमारे उन पांच साल के कार्य की दिशा भी तय करेगा। और ये बजट 2047, जब आजादी के 100 साल होंगे, तब विकसित भारत का जो हमारा सपना है, उस सपने को पूरा करने की मजबूत नींव वाला बजट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे। ये बजट सत्र है। मैं देशवासियों को जो गारंटी देता रहा हूं, क्रमशः रूप से उन गारंटियों को जमीन पर उतारना, इस लक्ष्य को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं। ये बजट अमृत काल का एक महत्वपूर्ण बजट है।
तो अमृत काल का बजट बता रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जो बजट कल पेश किया जाएगा। विकसित भारत का संकल्प भी लिया जा रहा है दो हज़ार सैंतालीस तक, जब सौ साल आजादी के पूरे हो जाएंगे, देश एक विकसित मुल्क बने, उस राह पर जाने की गारंटी देते दिखाई दे रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी। अब जब गारंटी शब्द आता है, यह बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है। गारंटी दी गई है इक्यासी करोड़ पैंतीस लाख लोगों को 2028 तक पांच किलो अनाज देने की। और बजट से पहले, पेश होने से पहले एक चर्चा यह भी आम है कि आम आदमी की जेब में अगर पैसे नहीं आएंगे, आप एक बेनिफिशियरी, एक लाभार्थी जाति आपने बना दी, पर उसे अन्न अगर दिया जा रहा है या शौचालय या घर दिए जा रहे हैं, उसकी जेब में दरअसल पर पैसा नहीं आ रहा है। ये रोजगार से भी जुड़ा है, महंगाई से भी, और आम आदमी की जेब में पैसा नहीं आएगा, वो खर्च नहीं करेगा, तो विकास दर जिस पर ताल ठोकी जा रही है और ठोकी जानी चाहिए, हम दुनिया में सबसे तेजी से विकसित होते मुल्क हैं, पर क्या ये जॉबलेस ग्रोथ तो नहीं है? और जेब में पैसा दिया जाना होगा क्या? पर गारंटी देते रहेंगे तो पैसा कैसे दिया जाएगा? आपको आयकर में रियायत कैसे मिलेगी? या किस तरह से रोजगार सृजित करने के नए आयाम भी टटोले जाएंगे, ढूंढे जाएंगे? ये जो कैच 22 सिचुएशन है, इसको सरकार कैसे निपटती दिखेगी?
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।